दोस्तों आपको बता दें कि तालीबान के अफगांस्तान पर कबजा के बाद अमेरिका ने अफगांस्तान की विदेसों में जमा रकम की निकासी पर रोक लगा दी है वहीं अमेरिकी दबाव में विश्व के financial corporation ने भी तालीबान को financial मदद देने से इंकार कर दिया है ऐसे में तालीबान के सामने सबसे बड़ी समस्या धन की कमी आ रही है अमेरिका का साफ कहना है कि तालीबान महिलाओ की इज़्जद और उनके अधिकारियों का सम्मान जब तक नहीं करेगा तब तक अमेरिका तालीबान की कोई भी मदद नहीं करने वाला है दोस्तो तालीबान के काफी कडिब आ चुके चाइना ने उसको फाइनेंसियल मदद देने का एलान का चुका है वही तालीबान ने चीन के बनाये जा रहे आथिक कोडिडॉर में भी भागे डारी बनने की बात कहकर उसके मुराद बिना मांगे ही पूरे कर दिये हैं ये दोनों ही चीज पहले से ही तैम आनी जा रही थी और अब चीन के तालीबान को फंडिंग पर अमेरिकी राष्ट पटी जो बाइडन का एक बड़ा बयान सामने आया है दोस्तों उन्होंने कहा है कि अफगाइंस्तान पर तालीबान के कबजे के बार चाइना तालीबान के साथ मिलकर काम करने वाला है उन्होंने ये भी कहा है कि चीन ही नई बलकि रशिया और इरान भी इस बात पर विचार कर रहे हैं कि अब क्या किया जाए दोस्तो इसका मतलब ये है कि जो बाइडन सीरी तोर पर ये कहना चाहते हैं कि चाइना, रसिया और इरान ये तीनों मिलकर तालिबान को फंडिंग करेंगे जिसके बाइसे तालिबान के फंड रेज होगी और तालिबान अपने देश में अत्या चार करेगा, कोई भी कंस्रक्शन नहीं करेगा दोस्तो आईए आप आपको बताते हैं कि एक्सपर्ट का क्या कहना है रैटर्स के मताबिक जानकारों का यह भी कहना है कि यादी चीन और रस्या तालिबान को फंडिंग करने के लिए तैयार हो जाते हैं तो उसके फंडिंग की कोई कमी नहीं रहेगी नोस्तो यह बत उसाफ है कि चाइना और रशिया बहुत जाला समरिद देश हैं इनके पास बहुत सारा पैसा है और यह चाहें तो असानी से तालिबान को खरीच सकते हैं उन्हें फंडिंग कर सकते हैं और तालिबान उस पैसे का कैसा उप्योग करता है यह इन देशों से मतलब नहीं है बस यह क्या करना चाहते हैं कि तालिबान को help करके अफगानिस्तान में अपने construction को चालू करना चाहते हैं ताकि अफगानिस्तान पर भी इनका कारोबार तेज़ी से बढ़ सके ना उस्तों उमीद करते हैं आपको यह information पसंद आया होगा अगर आप ऐसी news देखना चालते हैं तो मैं चैनल को भी subscribe किजे जै हिंड जै भारत